सब्सक्राइब कीजिए Techno Rohit यूट्यूब चैनल को और साथ में बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मुझे उम्मीद होगा कि आप सभी अच्छे होंगे और अभी आप अपने घर में होंगे और लॉकडाउन का पालन कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा सैमसंग गैलेक्सी M1 के बारे में। सैमसंग गैलेक्सी M1 या फिर इसे आप लोग बोल सकते हैं सैमसंग गैलेक्सी M01, जो कुछ दिन पहले सैमसंग ने अपने ए सीरीज में एक स्मार्टफोन लॉन्च किया था, जो कि सैमसंग का ए सीरीज का सबसे सस्ता स्मार्टफोन था सैमसंग गैलेक्सी A01। तो उसी की टाइप में यहाँ पर सैमसंग अपने M series में भी एक नया स्मार्टफोन लॉन्च करने जा रहा है, जो कि है सैमसंग गैलेक्सी M01। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को सैमसंग गैलेक्सी M01 के बारे में बताऊंगा, क्योंकि ये स्मार्टफोन बहुत ही जल्द यहाँ पर लॉन्च होगा और आप लोगों को पता होना चाहिए कि इस स्मार्टफोन में आप लोगों को क्या क्या स्पेस यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो अगर आप लोग कोई सैमसंग के M series का स्मार्टफोन देख रहे थे जिसका प्राइसिंग दस हज़ार से नीचे होगा, तो शायद आपके लिए ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा डील यहाँ पर बन सकता है। सैमसंग गैलेक्सी M01 के बारे में काफ़ी ज़्यादा लीक्स यहाँ पर निकल के सामने आ चुका है। रिसेंटली में इस स्मार्टफोन का बैटरी कैपेसिटी और इस स्मार्टफोन का जो पूरा स्पेस है ये निकल के यहाँ पर सामने आ चुका है। मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहूँगा कि जो स्मार्टफोन ग्लोबल मार्केट में सैमसंग गैलेक्सी A01 के नाम से मिलता है, सेम वही स्मार्टफोन M01 के नाम से लॉन्च होगा, लेकिन यहाँ पर बैटरी कैपेसिटी में चेंजेस होगा और सैमसंग गैलेक्सी A01 में जितना एमएएच का आपको बैटरी मिलता है उतना एमएएच का बैटरी आपको सैमसंग के M01 में देखने को नहीं मिलेगा। सैमसंग गैलेक्सी M01 में आपको मिलने वाला है चार हज़ार एमएएच की बैटरी। तो यही एक चेंजेस यहाँ पर होने वाला है ग्लोबल वेरिएंट में और एशियन वेरिएंट में। सैमसंग का जो M series है और इसमें जो ये स्मार्टफोन आएगा, इस फ़ोन की प्राइसिंग बताया जा रहा है कि सात हज़ार रुपीज़ हो सकता है। तो सात हज़ार रुपीज़ देखते हुए मेरे ख्याल से ठीक ठाक स्मार्टफोन रहेगा। हालांकि एक बजट कैटेगरी का स्मार्टफोन, इससे आप उतना भी ज़्यादा एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि इसमें हमें ये सारी चीज़ें देखने को मिलेगा। लेकिन जो चिपसेट है वो है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन 439। अब 439 बहुत ज़्यादा पुराना तो नहीं बोलूँगा, लेकिन हाँ दो तीन साल पुराना चिपसेट है, ये बात आप लोग जानते ही हैं। तो एटलीस्ट ये जो चिपसेट है ये दो साल पुराना चिपसेट है और जो बैटरी कैपेसिटी है वो चार हज़ार एम एच की है। और सैमसंग का ब्रांड वैल्यू मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा रहेगा और लोग मेरे ख्याल से इस स्मार्टफोन को काफ़ी ज़्यादा पसंद यहाँ पर कर सकते हैं, क्योंकि देखिए एक ओवरऑल पैकेज देखें तो दस हज़ार के नीचे एक अच्छा होगा। हालांकि आज के टाइम में आप लोगों को पता है कि दस हज़ार के नीचे आपको कितने कमाल के स्मार्टफोन देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप अपने पेरेंट्स को गिफ्ट करना चाहिए, अगर आप अपने किसी दोस्तों को भी गिफ्ट करना चाहे, तो मेरे ख्याल से एक अच्छा स्मार्टफोन यहाँ पर बन सकता है। हालांकि उसी प्राइस कैटेगरी में मैं ये नहीं बोलूँगा कि ये स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, लेकिन हाँ वन ऑफ द बेस्ट इसे आप लोग बोलेंगे, क्योंकि सैमसंग का नाम इसके साथ जुड़ जाता है। तो सैमसंग गैलेक्सी M01 के बारे में काफ़ी ज़्यादा लीक्स यहाँ पर निकल के सामने आ रहा है और ये स्मार्टफोन में भी आप लोगों को मिड मे में देखने को मिल भी सकता है। पूरा मिड मे में पता चल जाएगा कि कौन कौन से स्मार्टफोन आएंगे। और सैमसंग के तो वैसे काफ़ी ज़्यादा स्मार्टफोन आने की बातें हैं, काफ़ी ज़्यादा स्मार्टफोन के लीक्स भी यहाँ पर निकल के सामने आ रहा है। लेकिन अभी जो आउटब्रेक हुआ है तो देखते हैं कि भाई ये सब कब ख़त्म होगा और फिर हम अपने पुराने ज़िंदगी में वापस जा पाएंगे। तो आप लोग जस्ट प्रे कीजिए कि भाई ये जो अभी चल रहा है ये ख़त्म हो और फिर से हम अपने पुराने लाइफ में जिए। और शायद ये स्मार्टफोन आप लोगों को मिड मई में लॉन्च होते हुए दिखने वाला है सैमसंग के एम सीरीज के अंदर, और शायद कुछ और इंटरेस्टिंग डिवाइस डिवाइसेस आपको लॉन्च होते हुए दिखने वाला है, उसके बारे में मैं आप लोगों को आने वाले वीडियोस में यहाँ पर बताऊंगा। तो प्लीज़ चैनल के साथ बने रहिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उन तक ये वीडियो पहुँच जाए। और चैनल में अगर आप लोग पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिएगा। Thank you so much.